नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Professional Uttarakhand में। तो दोस्तों, हमारी जो Uttarakhand police और फारेस्ट गार्ड के लिए जो प्रैक्टिस सेट की सीरीज चल रही है, इसके अंतर्गत आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट चौदह को। और इससे पहले के प्रैक्टिस सेट यदि आपने नहीं देखे तो आप हमारे प्लेलिस्ट पर जाकर जो है सभी प्रैक्टिस सेट के वीडियोस देख सकते हो। तो दोस्तों, यदि आपको इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram group में ज्वाइन कर लीजिएगा और Telegram group का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों, इस वीडियो में जो है सौ प्रश्न डिस्कस करेंगे, जिसमें चालीस प्रश्न उत्तराखंड के होंगे, बीस प्रश्न हिंदी के तथा चालीस प्रश्न जो है स्टैटिक जीके से संबंधित होंगे। इसके अंतर्गत आपके करंट अफेयर्स और कंप्यूटर तथा रीजनिंग के क्वेश्चन भी शामिल होंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मानेग बुग्याल स्थित है। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर बताना है कि जो मानेग बुग्याल है वो कहाँ स्थित है। ऑप्शन है उत्तरकाशी, चमोली, टिहरी और रुद्रप्रयाग। तो दोस्तों, मानेग जो बुग्याल है वो उत्तरकाशी में स्थित है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मानेग बुग्याल कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड का सबसे छोटा वन्यजीव विहार क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो उत्तराखंड का जो सबसे छोटा वन्यजीव विहार है क्षेत्रफल की दृष्टि से वो कौन सा होगा? ऑप्शन देखेंगे, सोना नदी, नंदौर, मंसूरी या बिनसर वन्यजीव विहार। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी कि उत्तराखंड का जो सबसे छोटा वन्यजीव विहार है वो कौन सा है? मंसूरी है। अगला प्रश्न देखेंगे, भीम गुफा स्थित है ऋषिकेश में, बद्रीनाथ में, केदारनाथ में या देवप्रयाग में? तो दोस्तों, भीम गुफा की यदि बात की जाए तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि भीम गुफा जो है केदारनाथ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरसो बुग्याल कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, गुरसो बुग्याल कहाँ पर स्थित होगा? काशीपुर, चमोली, अल्मोड़ा या चंपावत। तो गुरसो बुग्याल जो है दोस्तों चमोली में स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि चमोली राइट आंसर होगा। क्वेश्चन फाइव, गर्जिया देवी मंदिर किस नदी के किनारे अवस्थित है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो गर्जिया देवी मंदिर जो है कोसी नदी के किनारे स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोसी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिमली किस जनजाति का लोकगीत है? तो दोस्तों, तिमली जो है भोटिया जनजाति का क्या है? एक लोकगीत है। तो याद रखेंगे ऑप्शन सी भोटिया जनजाति राइट आंसर होगा। क्वेश्चन सेवन है, कुमाऊं मोटर ऑनर्स यूनियन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों, कुमाऊं मोटर ऑनर्स यूनियन की जो स्थापना है वो कब हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतालीस, यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस में जो है नाइनटीन थर्टी नाइन में कुमाऊं मोटर ऑनर यूनियन की स्थापना हुई थी। महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। क्वेश्चन एट, गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों, गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के जो लेखक है वो है मुकुंदी लाल। याद रखेंगे option C Mukundi Lal right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रजा बंधु साप्ताहिक पत्र कहाँ से निकलता है? तो दोस्तों प्रजा बंधु जो साप्ताहिक पत्र है हमें यहाँ पर बताना है कि कहाँ से निकलता है। तो आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा, यानी कि option B Almora right answer होगा। क्वेश्चन टेन है, टिहरी परियोजना में सहयोग हेतु रूस से समझौता कब हुआ? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखना है आपको। तो टिहरी परियोजना में सहयोग हेतु जो है रूस से समझौता कब हुआ था? आंसर हो जाएगा 1986, यानी कि 1986 में जो है टिहरी परियोजना में सहयोग हेतु रूस से समझौता हुआ था। क्वेश्चन इलेवन, रानी गुलेरिया किसकी पत्नी थी? तो दोस्तों रानी गुलेरिया प्रताप शाह की पत्नी थी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि प्रताप शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीणा चंद के शासनकाल में किसके द्वारा खसों के अंतिम राजा सोनपाल की हत्या कर दी गई? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि वीणा चंद के शासनकाल में किसके द्वारा जो है खसों के अंतिम राजा सो, सोपाल की हत्या कर दी गई? ऑप्शन देखेंगे, सोनू खड़ायत, नानकी चंद, पुरिया नैथानी या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, यानी कि सोनू खड़ायत द्वारा जो है इनकी हत्या कर दी गई थी। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं का धृतराष्ट्र नाम से कौन जाना जाता है? तो दोस्तों कुमाऊं का धृतराष्ट्र नाम से किसे जाना जाता है? शक्ति गुसाई को। याद रखेंगे option D Shakti Gusai right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वज मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ध्वज मंदिर कहाँ पर स्थित होगा? नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ या चंपावत? तो राइट आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़, यानी कि जो ध्वज मंदिर है वो पिथौरागढ़ में स्थित है। तो आंसर हो जाएगा option C. Next question, Garhwali Ramayan Garhwali Mahabharat के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों गढ़वाली रामायण और गढ़वाली महाभारत के जो रचनाकार है वो है आदित्य राम दूत दुपूड़ी। याद रखेंगे आदित्य राम दूध दुपूड़ी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखेंगे ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1900 ईस्वी में गुरुकुल की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो गुरुकुल की जो स्थापना है सर्वप्रथम पंजाब में हुई थी। तो आंसर हो जाएगा option B. Next question, Malpa किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों मालपा जो है काली नदी के किनारे स्थित होगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। याद रखेंगे मालपा काली नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोईगाड़ फॉल स्थित है पिथौरागढ़, चमोली, उत्तरकाशी या देहरादून। तो दोस्तों जो मोईगाड़ फॉल है वो देहरादून में स्थित है, तो option D Dehradun right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का कौन सा जिला जनसंख्या जनघनत्व दशकीय वृद्धि लिंगानुपात में चौथे स्थान पर है? ऑप्शन देख लेंगे, नैनीताल, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर या अल्मोड़ा। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, याद रखेंगे नैनीताल इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी देख लेंगे, चंदन सिंह राणा का संबंध किस जिले से है? टिहरी, चमोली, उत्तरकाशी या पौड़ी। तो दोस्तों चंदन सिंह राणा की यदि बात की जाए तो इनका संबंध है उत्तरकाशी से, याद रखेंगे जनपद उत्तरकाशी से जो है चंदन सिंह राणा जी का संबंध है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, नालागढ़ किसका प्राचीन नाम है? देहरादून, पिथौरागढ़, पौड़ी या ऋषिकेश। तो दोस्तों नालागढ़ किसका प्राचीन नाम होगा? राइट आंसर हो जाएगा देहरादून का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौखंबा पर्वत के पास कौन सा पंच केदार स्थित है? दोस्त, दोस्तों चौखंबा पर्वत के पास जो है कौन सा केदार स्थित है? मद महेश्वर, याद रखेंगे मद महेश्वर इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, कुचिया देवी मंदिर स्थित है। तो दोस्तों जो कुचिया देवी मंदिर है वो कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़ में, option B Pithoragarh right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शंभू ग्लेशियर कहाँ स्थित है? चमोली, उत्तरकाशी, बागेश्वर या पिथौरागढ़। तो दोस्तों सम, जो शंभू ग्लेशियर है वो कहाँ पर स्थित है? बागेश्वर में स्थित है। तो याद रखेंगे option C Bageshwar right answer होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव देखेंगे, तवाघाट परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों तवाघाट परियोजना काली नदी पर स्थित है, ऑप्शन बी काली नदी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थातवान भूमि पर बसे किसानों को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि खाईकर। खाईकर किसे कहा जाता है? थातवान भूमि पर बसे किसानों को जो है खाईकर कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दरबान सिंह संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों दरबान सिंह संग्रहालय जो है पौड़ी में स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि पौड़ी इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी एट देखेंगे, किस ताल में झूला मेला लगता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो दोस्तों झूला मेला है वो लगता है श्याम ताल में, याद रखेंगे ऑप्शन डी श्याम ताल में झूला मेला का आयोजन होता है। अगला प्रश्न है, एच एन बी पर कब डाक टिकट जारी हुआ? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो एच एन बी पर जो डाक टिकट है वो कब जारी हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि वर्ष 2018 में जो है एच एन बी पर डाक टिकट जारी हुआ था।
क्वेश्चन थर्टी देखेंगे, 1936 में पृथक राज्य की मांग हेतु श्रीदेव सुमन द्वारा गढ़ गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? याद रखेंगे दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 1936 में जो है पृथक राज्य की मांग हेतु श्रीदेव सुमन द्वारा जो है गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? ऑप्शन देखेंगे, टिहरी, देहरादून, मुंबई या दिल्ली। तो राइट आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसके नेतृत्व में महिलाओं ने रेल संपत्ति को क्षति पहुंचाई? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मालती देवी इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन थर्टी टू है, गढ़वाल के चमेठा खाल में किस वर्ष कुली बेगार के विरोध में सभा का आयोजन किया गया? तो दोस्तों क्वेश्चन थर्टी टू का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी 1921, यानी कि 1921 में जो है सभा का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली की शुरुआत कब से हुई? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो राज्य में जो है नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली की बात की जाए तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका मुख्य सचिव जिले का मुख्य विकास अधिकारी या पंचायत राज अधिकारी होता है? ऑप्शन है ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा जिला पंचायत, यानी कि ऑप्शन सी जिला पंचायत राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अंग्रेजी शासनकाल में कुमाऊं में क्रमशः कितने परगने और पट्टियां थी? तो दोस्तों अंग्रेजी शासनकाल की यदि बात की जाए तो कुमाऊं में जो है कितने परगने और पट्टियां थी? राइट आंसर हो जाएगा 19 परगने और 125 पट्टियां, यानी कि ऑप्शन बी 19 परगने और 125 पट्टियां इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन थर्टी सिक्स है, किस पंवार शासक के समय सती प्रथा का उल्लेख मिलता है? तो दोस्तों सती प्रथा का जो उल्लेख है वो किसके समय मिलता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्यामशाह के समय। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन थर्टी सेवन, पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों पर्वतीय राज्य परिषद की जो स्थापना है वर्ष 1967 में हुई थी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1967। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी जनजाति अपने को पंवार वंशीय राजपूत मानती है? तो दोस्तों पंवार वंशीय राजपूत कौन सी जनजाति मानती है अपने आप को? राइट आंसर हो जाएगा बोक्सा जनजाति, यानी कि ऑप्शन सी बोक्सा जनजाति राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्टाडा बिस्टाडा पंचायत किस जनजाति से है? जौनसारी, भोटिया, थारू या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आंसर हो जाएगा जौनसारी। उस्टाडा बिस्टाडा जो पंचायत है इसका संबंध किससे है? जौनसारी जनजाति से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोठा का मेला कहाँ लगता है? चमोली, पौड़ी, उत्तरकाशी या टिहरी में? तो दोस्तों जो नौठा का मेला है ये लगता है चमोली जिले में। Option A Chamoli right answer होगा। क्वेश्चन 41 है, साहित्य लहरी किसका ग्रंथ है? तो दोस्तों साहित्य लहरी किसका ग्रंथ है? ऑप्शन ए यानी कि सूरदास का। याद रखेंगे जो साहित्य लहरी ग्रंथ है वो सूरदास जी का है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्यादा जागरण पत्रिकाओं का संपादन किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों मर्यादा जागरण पत्रिकाओं का जो संपादन है ये किया गया था प्रेमचंद के द्वारा। तो option D Premchand right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पत्रिकाओं में से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कौन सी पत्रिका प्रकाशित की थी? कवि वचन सुधा, सरस्वती, कल्पना या ज्ञानोदय? तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कवि वचन सुधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋतुपति के लिए उचित पर्याय चुनकर उसे चिन्हित करें। ऑप्शन है सूर्य, बसंत, मधुमास या ऑप्शन डी है बी और सी दोनों। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी बी और सी दोनों, यानी कि बसंत और मधुमास इसका दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेशित शब्द का विलोम है। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो आवे आवेशित शब्द का जो विलोम होगा वो होगा अनावेशित, यानी कि ऑप्शन ए अनावेशित राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांत रस का स्थायी भाव है। तो दोस्तों शांत रस का जो स्थायी भाव हो क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यानी कि निर्वेद। याद रखेंगे शांत रस का जो स्थायी भाव है वो होता है निर्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सत्तावन में ऑल इंडिया रेडियो का नाम आकाशवाणी रखा गया। इससे पूर्व सर्वप्रथम किस रेडियो स्टेशन का नाम आकाशवाणी रखा गया था? ऑप्शन है मैसूर, जयपुर, श्रीनगर और पटना। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा मैसूर, यानी कि मैसूर इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में कौन सी लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? तो दोस्तों दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाने वाली जो लिपि है वो कौन सी थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी खरोष्टी लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय भाषाओं में हिंदी के बाद विश्व की कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? तो दोस्तों बांग्ला, याद रखेंगे भारतीय भाषाओं में जो है हिंदी के बाद जो सर्वाधिक बोली जाने वाली बोली है वो है बांग्ला, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इसमें से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? कन्नौजी, बांगरू, हाड़ौती या तेलुगु। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, तेलुगु भाषा। क्वेश्चन 51 है, आवेदन पत्र की शुरुआत सबसे ऊपर किस तरह से की जाती है? बाएं तरफ से, दाएं तरफ से, सबसे ऊपर मध्य या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बाएं तरफ से। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ आप आइए किस प्रकार का वाक्य है? ऑप्शन है स्वीकृति बोधक, निषेधात्मक, आदर बोधक या तुलना बोधक। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, यानी कि स्वीकृति बोधक वाक्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जांचकर्ता कौन सा शब्द है? यौगिक, योगरूढ़, संकर या विदेशी। तो दोस्तों जांचकर्ता कौन सा शब्द होगा? राइट आंसर हो जाएगा संकर शब्द, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो दोस्तों हमें यहाँ पर शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। द्वंद गलत हो जाएगा, द्वंद ये भी गलत हो जाएगा, और द्वंद ऑप्शन सी और ये भी गलत हो जाए। देखिए दोस्तों शुद्ध वर्तनी का हमें यहाँ पर चयन करना है, तो 54 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? तो दोस्तों किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? ऑप्शन देखेंगे अभियोग, व्यायाम, अपमान और भगोड़ा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बेसिक सा क्वेश्चन है, भगोड़ा इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों वीडियो आपको पूरा देखना है। क्वेश्चन 56 है, तनु का पर्यायवाची शब्द है कलेवर, झील, चंद्रमा या खटिया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कलेवर इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 गुना तेज शब्द में कौन सा विशेषण है? तो दोस्तों 100 गुना तेज शब्द में जो विशेषण होगा वो होगा आवृत्ति बोधक संख्यावाचक विशेषण, यानी कि ऑप्शन सी आवृत्ति बोधक संख्यावाचक विशेषण इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपमान का विलोम शब्द है। तो उपमान का जो विलोम शब्द होगा दोस्तों आंसर हो जाएगा उपमेय। उपमान का विलोम शब्द क्या होता है? उपमेय होता है। क्वेश्चन 59 है, डपोर शंख का अर्थ है। तो डपोर शंख का अर्थ क्या होता है? बेवकूफ। याद रखेंगे ऑप्शन डी बेवकूफ इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। ऑप्शन है भारत में अनेक जाति है, भारत में अनेकों जाति है, ऑप्शन सी है भारत में अनेक जातियां हैं और ऑप्शन डी है भारत में अनेकों जातियां है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। हमें यहाँ पर शुद्ध रूप का चयन करना है, तो शुद्ध रूप कौन सा है इसमें से? ऑप्शन सी भारत में अनेक जातियां है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वर्ड संबंधी पद नहीं है? डिलीट, एडिटिंग, कॉपी या स्लाइड शो। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि स्लाइड शो इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन 62 है, निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? कीबोर्ड, स्कैनर, आइकॉन या ट्रैक बॉल। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी ट्रैक बॉल इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क किसके द्वारा होता है? इनपुट एवं आउटपुट, इनपुट, आउटपुट या सीपीयू। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इनपुट एवं आउटपुट। क्वेश्चन 64 है, हाल ही में सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस कब मनाया? 25 जुलाई, 24 जुलाई, 27 जुलाई और 26 जुलाई। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी 27 जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से विषम मात्रिक छंद है। तो दोस्तों विषम मात्रिक छंद हमें यहाँ पर बताना है। तो 65 का जो आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी कि कुंडलिया और छपे इसका दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि गिफ्ट का कोड एच एच जी एस है तो वाटर का कोड क्या होगा? अब देखिए यहाँ से जो है रीजनिंग के क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं, तो मैं आपको आंसर बता दूंगा इसका, और ये आए कैसे ये आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए यदि गिफ्ट का कोड क्या होगा, एच एच जी एस है, तो वाटर का कोड क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर आएगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि X Z U D S इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन अलार्म क्रमशः 10, 15, 30 मिनट के अंतराल पर बजते हैं। यदि वे एक साथ सुबह नौ ब, नौ बजे नौ पर बजे हो तो वे फिर कितने बजे बजेंगे? देखिए दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा सुबह 9:30, यानी कि 9:30 बजे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रस्तावना निष्कर्ष, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसके आगे क्या आएगा ऑप्शन देखेंगे, अभिवादन, अलविदा, जमा लेना, साथी, दुर्जन या मिश्रण निकलना। क्वेश्चन 68 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अभिवादन, अलविदा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा। तो दोस्तों 2024 में जो है ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है पेरिस में किया जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? महत्वपूर्ण है। तो राधा मोहन कप का जो संबंध है दोस्तों वो है पोलो से, याद रखेंगे option A polo. Next question, उत्पादक माल को यह कहा जाता है। ऑप्शन है उपभोक्ता वस्तुएं, टिकाऊ वस्तुएं, पूंजीगत माल या एकल प्रयोज्य माल। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पूंजीगत माल। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 72 है, बुक्सा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? उड़ीसा, असम, पश्चिम बंगाल या मणिपुर। तो दोस्तों क्वेश्चन 72 का राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी कि पश्चिम बंगाल इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से राजस्थान के किस शासक को प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर शांति सम्मेलन के लिए पूर्ण सत्तायुक्त महादूत बनाया गया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराजा गंगा सिंह को। याद रखेंगे महाराजा गंगा सिंह को जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांतिकाल किस अवधि को कहा जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो प्रथम विश्व युद्ध का काल या द्वितीय विश्व युद्ध का काल या भारत छोड़ो आंदोलन का काल या सविनय अवज्ञा आंदोलन का काल। तो इनमें से जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध के काल को जो है क्या कहा जाता है? भारतीय राजनीति का काल, भारतीय राजनीति का शांतिकाल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस किसी अर्थव्यवस्था में निम्न में से कौन सा ऐसा कार्य है जो केंद्रीय बैंक के कार्यों में शामिल नहीं है? ऑप्शन पढ़ लेंगे, विदेशी मुद्रा विनिमय का कार्य, मौद्रिक नीति का नियंत्रण, सरकारी खर्च पर नियंत्रण या बैंकर के बैंक के रूप में कार्य। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, यानी कि सरकारी खर्च पर नियंत्रण इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि के लिए निम्न में से कौन सा सही है? एक अप्रैल 2007 से इकतीस मार्च 2012 या एक एक दो हज़ार पाँच से इकतीस बारह दो हज़ार दस, एक एक दो हज़ार छः से इकतीस बारह दो हज़ार ग्यारह या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की जो अवधि है वो कौन सी थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि एक अप्रैल 2007 से इकतीस मार्च 2012। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर नहर किस नदी से निकाली गई है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो जो बीकानेर नहर है ये निकाली गई है सतलज नदी से। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सतलज नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गबिस का संधि विच्छेद है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट जो है ये क्वेश्चन है, तो गबिस का संधि विच्छेद हमें यहाँ पर बताना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गो प्लस ईस। ठीक है, गो प्लस ईस किसका संधि विच्छेद होगा? गबिस का संधि विच्छेद होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियाँ किसमें निहित होती है? तो दोस्तों संघ की जो कार्यपालिका शक्तियाँ हैं वो राष्ट्रपति में निहित होती है। तो ऑप्शन सी राष्ट्रपति इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन 80, निम्न में से किस घाट की औसत चौड़ाई ज़्यादा है? पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, दोनों की चौड़ाई लगभग समान है या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा पश्चिमी घाट। ऑप्शन ए पश्चिमी घाट इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, बरमुंडा द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो दोस्तों जो बरमुंडा द्वीप है ये उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर में आता है। तो रा-, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश पर जर्मनी के आक्रमण से द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था? जापान, फ्रांस, पोलैंड या चीन? तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी, यानी कि पोलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को समाप्त करने वाली पेरिस की संधि कब संपन्न हुई? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा 1783, यानी कि ऑप्शन ए सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्न में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ऑप्शन है मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता या क्रीट की सभ्यता। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, क्रीट की सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन किस स्थान पर हुआ था? लाहौर, मुंबई, दिल्ली या ढाका? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, यानी कि दिल्ली इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, भारत में लोकनायक की पदवी के साथ कौन संबंधित है? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, जयप्रकाश नारायण या मदन मोहन मालवीय। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी, यानी कि जयप्रकाश नारायण इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देख लेंगे, आई टी सी जेड का पूर्ण रूप है। तो दोस्तों आई टी सी जेड का जो पूर्ण रूप होगा वो होगा इंटर ट्रॉपिकल कंजर्वेशन जोन। याद रखेंगे inter tropical conservation zone. Next question है, एन आई एस का पूर्ण रूप है। तो दोस्तों एन आई एस का पूर्ण रूप हमें यहाँ पर बताना है, तो ये होगा नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल। याद रखेंगे एन आई एस का जो पूर्ण रूप होगा वो होगा national immunisation schedule. Question 89 है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएं बाद में जोड़ी गई थी?
तो दोस्तों भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची में इसमें जो है सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, ऑप्शन सी पर ध्यान देंगे, सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, ये चार भाषाएं जो है बाद में जोड़ी गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके लिए एक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि लोक लेखा समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए? तो दोस्तों भारतीय संविधान में जो है मौलिक कर्तव्यों को 1976 में समाविष्ट किया गया था। ऑप्शन डी 1976 इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत की सिलिकॉन घाटी स्थित है। तो दोस्तों भारत की जो सिलिकॉन घाटी है कहाँ पर स्थित है? आंसर हो जाएगा बेंगलोर में। ऑप्शन डी बंगलुरु इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, 19वीं शताब्दी के अंत में कौन सा देश सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा? तो दोस्तों आंसर जो होगा वो होगा ब्रिटेन, यानी कि ऑप्शन सी ब्रिटेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी ईस्वी में कलकत्ता और आगरा के बीच प्रथम टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि 1853 में, 1853 राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 95 है, किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? ऑप्शन है अरविंद घोष, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक और स्वामी विवेकानंद। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि ये कथन किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। अगला प्रश्न है, नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो दोस्तों नाना साहब के नाम से प्रसिद्ध है बालाजी बाजीराव। याद रखेंगे ऑप्शन बी बालाजी बाजीराव इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया? तो दोस्तों सूफी आदेशों को जो है किस नाम से जाना गया? सही जवाब हो जाएगा सिलसिला, यानी कि ऑप्शन सी सिलसिला इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का साम्राज्य कितने सूबों में विभक्त था? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो अकबर का जो साम्राज्य है वो कितने सूबों में विभक्त था? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 12 सूबों में जो है अकबर का साम्राज्य विभक्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहूदियों के धार्मिक ग्रंथ का नाम है। तो दोस्तों यहूदियों का जो धार्मिक ग्रंथ है इसका नाम है तोराह। याद रखेंगे option B Torah right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नांकित में से किस नदी तट पर पाए जाते हैं? ऑप्शन देख लेंगे, सरस्वती, झेलम, ब्यास और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आज का प्रैक्टिस सेट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और 100 प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न सही है कमेंट करके बताएं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।